Quick IAS, compose your dream.
Hello दोस्तों, Quickias में आपका स्वागत है। हमारे चैनल द्वारा लगातार एनसीईआरटी क्लास प्रोवाइड कराई जा रही है। ये सामाजिक और राजनीतिक जीवन पार्ट वन क्लास सिक्स के एनसीईआरटी है, जिसमें भारत की राज व्यवस्था और भारत के समाज के बारे में बताया गया है। ये क्लास सिक्स एनसीईआरटी का सेकेंड पार्ट है, ठीक है। इसके बाद जो है class seven, class eight, class ninth, class tenth, eleven, twelve सब जो है राजनीतिक जीवन से जुड़ी हुई सारे जो टॉपिक के मैं जो है आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊँगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं उसको ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक वीडियो कमेंट में शेयर कर दूंगा, आप ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ डेली टेस्ट होता है तो आप डेली वहाँ टेस्ट भी दे सकते हैं। एनसीईआरटी बेस्ड मैं टेस्ट कराता रहता हूँ, डेली टेस्ट होता है, ठीक है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। हम लोग शुरू करते हैं सीधे लेसन की ओर। ये क्लास सिक्स एनसीईआरटी में जो सामाजिक और राजनीतिक व्यवस्था है उससे जुड़ा हुआ ये सेकंड पार्ट है। इसमें हम लोग आज स्थानीय सरकार और प्रशासन को देखेंगे। स्थानीय सरकार में हम नगर पालिका और जो है पंचायत को रखते हैं। तो पंचायत के बारे में यहाँ बहुत अच्छे से एक चीज़ बताया गया कि पंचायती राज व्यवस्था होता क्या है, ठीक है। पंचायती राज व्यवस्था के मायने क्या होते हैं, पंचायत राज व्यवस्था का चुनाव कैसे होता है, पंचायत के सदस्य कौन होते हैं, इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। यहाँ लिखा हुआ है कि ग्राम सभा एक पंचायत के क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्कों की सभा होती है। हो सकता है कि उसमें सिर्फ एक गांव हो या एक से ज़्यादा। जैसा कि इस उदाहरण में दिया गया है, कई राज्यों में हर गांव की सभा, ग्राम सभा की बैठक अलग होती है। कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र 18 वर्ष या उससे ज़्यादा हो, उसे वोट देने का अधिकार प्राप्त हो और जिसका नाम ग्राम सभा की सूची में मतदान मतदाता सूची में दर्ज हो, वो ग्राम सभा का सदस्य होता है। ये क्वेश्चन आईएएस में आया हुआ था और पीसीएस एग्जाम में आया हुआ है कि ग्राम सभा का सदस्य कौन होता है। जाके आप देखिएगा क्वेश्चन आया हुआ है। तो ग्राम सभा का सदस्य वो होता है जिस जिसका मतदाता सूची में नाम दर्ज हो, 18 वर्ष या उससे अधिक आयु का हो और मतदाता सूची में नाम दर्ज होता है, वो ग्राम सभा का सदस्य कहलाता है। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, इसको याद रखना। इस इस पूरे पैराग्राफ पे एक बहुत महत्वपूर्ण बात जो है, इसको याद रखना, नोट कर लेना। ग्राम सभा क्या होती है, इसके बारे में एक कहानी यहाँ पे दी गई है। ग्राम सभा की बैठक की शुरुआत में सरपंच और पंच ने सड़क की मरम्मत पर होने वाले खर्च का ब्यौरा, ये सब चीज़ों का वहाँ पे किया जाता है, उसी के बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है। एक कहानी यहाँ पे दी गई है, उसको हमें नहीं ध्यान देना है, इसको हमें देखना है कि इसमें क्या-क्या लिखा हुआ है। आगे लिखा है, एक ग्राम पंचायत कई वार्डों, छोटे क्षेत्रों में बटी हुई होती है। तो ग्राम पंचायतों में भी कई वार्ड होते हैं, ठीक है। प्रत्येक वार्ड अपना एक प्रतिनिधि चुनता है जो वार्ड पंच के नाम से जाना जाता है, इसको मेंबर भी कहते हैं।
इसके साथ पंचायत क्षेत्र के लोग मिलकर सरपंच को चुन, चुनते हैं, जो पंचायत का मुखिया होता है। वार्ड पंच और सरपंच मिलकर के ग्राम पंचायत का गठन कर पाँच साल के लिए करते हैं। ग्राम पंचायत का एक सचिव होता है जो ग्राम सभा का भी सचिव होता है। सचिव का चुनाव नहीं होता है, उसकी सर, उसकी सरकार द्वारा नियुक्ति की जाती है। तो एक सचिव भी होता है जो पंचायत में जो है काम के लिए किया जाता है, उसकी नियुक्ति सरकार द्वारा की जाती है। सचिव का काम क्या होता है? ग्राम सभा और ग्राम पंचायत की बैठक बुलाना, जो भी खर्च और निर्णय हुए हैं वो उनका रिकॉर्ड रखना। तो पंचायत प्रधान के साथ मिलकर के, सरपंच के साथ मिलकर के सचिव पूरे गांव के चीजों को देखता है और जितने भी खर्च होते हैं उन सब के लिए वो जिम्मेदार होता है। ठीक है, फिर यहाँ पर कहानी केवल दी गई है, उसको आप एक बार पढ़ लीजिएगा, बाकी उसमें ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात दिया गया है कि ग्राम पंचायत पूरे गांव के हित में निष्पक्ष रूप से काम कर सके, इसमें ग्राम सभा की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ग्राम सभा की बैठक में ग्राम पंचायत अपनी योजनाएं लोगों के सामने रखती हैं। ग्राम सभा पंचायत को मनमाने ढंग से काम करने से रोक सकती है, साथ ही पैसों का दुरुपयोग और कोई गलत काम ना हो इसकी निगरानी भी कर सकती है। इस तरह से ग्राम सभा चुने हुए प्रतिनिधियों पर नजर रखने और लोगों के प्रति उन्हें जिम्मेदार और जवाबदेह बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका का भूमिका भी निभाती है। तो पंचायत ये सब काम भी करती है, इसलिए इसको बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से जानने की जरूरत है। ये बहुत बेसिक चीज़ है, लेकिन हमें जानना जरूरी है। ठीक है, फिर यहाँ पर एक केवल कहानी दी गई, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। ठीक है, यहाँ लिखा है ग्राम पंचायत। ग्राम पंचायत क्या होता है? तो ग्राम पंचायत की नियमित रूप से बैठक होती है। उसका मुख्य काम उसके क्षेत्र में आने वाले गांव में विकास कार्यक्रम लागू करवाना होता है। जैसा कि आपने देखा है कि ग्राम सभा की पंचायत के काम को स्वीकृति देती है, तभी पंचायत अपना काम कर पाती है। ठीक है, यहाँ एक प्रधान का जो है राष्ट्रपति द्वारा जो है एक प्रधान को जो, जो है इनाम दिया गया, उसी के बारे में यहाँ पर दिया गया है। पंचायत के, ग्राम पंचायत के काम क्या होते हैं और ग्राम पंचायत की आमदनी के स्रोत क्या होते हैं। पंचायत कौन कौन सा काम करती है? तो सड़कों, नालियों, स्कूलों, भवनों, पानी के स्रोतों और अन्य सार्वजनिक उपयोग के भवनों का निर्माण और रखरखाव करती है। और हमारे संविधान में तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा पंचायत को 29 विषय दिए गए हैं, जो है 29 काम दिए गए हैं, ये भी याद रखना। स्थानीय कर लगाना और उसे इकट्ठा करना, जैसे मेला वाला में गांव के लोगों को रोजगार देने संबंधी सरकारी योजनाएं लागू करना, जैसे मनरेगा हो गया। पंचायत समितियों की जो है, आज जो पंचायत ग्राम पंचायत होती है उसके आमदनी के स्रोत क्या होते हैं? तो घरों और बाजार पर लगने वाले कर से मिलने वाली राशि, विभिन्न सरकारी विभागों द्वारा चलाई गई योजनाओं की राशि जो जनपद और जिला पंचायत द्वारा दी जाती द्वारा आती है, और समुदाय के विकास के लिए मिलने वाले दान, इसी से जो है उनका स्रोत होता है। अब यही क्वेश्चन अगर आईएएस में पीसीएस में पूछ दे तो लोगों को गलत हो जाएगा कि क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया। तो बिल्कुल बड़े बड़े वाक्य बनाकर यही तीन पॉइंट में अगर दे दिया जाए तो जाहिर सी बात है कि जो है हमारे बगैर बेसिक मजबूत नहीं है तो क्वेश्चन हमसे क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। ठीक है, पंचायत के तीन स्तर कौन कौन से होते हैं ये देख लेते हैं, बाकी सब कहानियां दी गई हैं। तो पंचायत के तीन स्तर हैं, तो याद रखना पंचायत के तीन स्तर कौन कौन से होते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है। ये सब गांव में लोग काम करते हैं, जैसे उस चीज़ को दिखाया गया है कि एक तालाब का संवर्धन कैसे किया गया है, ठीक है, या फिर जो है कोई गड्ढा तालाब खोदने के लिए कैसे लोगों को शामिल किया जाता है। तो यहाँ लिखा हुआ है पंचायती राज व्यवस्था एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा लोग अपनी सर, अपनी सरकार में भाग लेते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम पंचायत लोकतांत्रिक सरकार का पहला स्तर है। ग्राम पंचायत ग्राम सभा के प्रति जवाबदेह होती है, ठीक है। तो ग्राम पंचायत किसके प्रति जवाबदेह होती है? ग्राम सभा के प्रति जवाबदेह होती है। ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसको नोट कर लेना, ठीक है। पूछा जाएगा कि ग्राम पंचायत किसके प्रति जवाबदेह होती है, लगेगा बहुत साधारण क्वेश्चन लेकिन गलत हो जाएगा। तो ग्राम सभा के प्रति जवाबदेह होती है। जैसे भारत का प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल किसके प्रति जवाबदेह होता है? तो पार्लियामेंट के लोक, ये लोकसभा के प्रति जवाबदेह होता है, राज्यसभा के प्रति नहीं। वैसे ही ग्राम सभा के प्रति जिम्मेदार कौन है? तो ग्राम पंचायत है, तो उसको आपको जवाबदेही देना पड़ेगा, क्योंकि ग्राम सभा के लोग ही उनको चुनते हैं। तो ग्राम सभा के लोग मिलकर के ही पंचायत का निर्माण करते हैं, इसलिए उसको जवाबदेही बनती है। पंचायती राज व्यवस्था में लोगों की भागीदारी दो स्तरों पर होती है। ग्राम पंचायत के बाद दूसरा स्तर विकास खंड होता है, जिसे जनपद पंचायत या पंचायत समिति कहते हैं। एक पंचायत समिति में कई ग्राम पंचायतें होती हैं। पंचायत समिति के ऊपर जिला पंचायत या जिला परिषद होती है। इस तरह तीन स्तर होता है। तो याद रखना, सबको पता है कि पंचायत के तीन स्तर होते हैं। पहला कौन सा है? तो सबसे पहले है जिला पंचायत, ठीक है, या जिला परिषद होता है। नंबर दो पंचायत समिति होती है और ये ब्लॉक स्तर पे होती है, जिसे हम विकास खंड कहते हैं। और तीसरा ग्राम पंचायत होती है। तो ये तीन स्तर हैं, ठीक है। ये बलवंत राय मेहता समिति के सिफारिश पर इसको लागू किया गया था, ठीक है। अभी आगे और डिटेल में आएगा। आगे लिखा हुआ है कि पंचायत समिति की मदद से जिला परिषद अपनी पंचायतों में आवंटित राशि के वितरण की जो है व्यवस्था करती है। तो ये सब याद रखिएगा कि जो आपका जिला पंचायत है, पंचायत समिति है और, और ग्राम पंचायत है, ये सब मिल करके ग्रामीण विकास के लिए काम करती हैं, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है संविधान में दिए हुए निर्देशों के आधार पर देश के हर राज्य ने पंचायत से जुड़े कानून बनाए हैं, इसलिए पंचायत संबंधी कानून हर राज्य में कुछ अलग-अलग हो सकते हैं। इसके पीछे मुख्य विचार यही है कि अपने गांव की व्यवस्था में लोगों की भागीदारी बढ़े और उन्हें अपनी आवाज़ उठाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मौके मिले। ये जो है बहुत महत्वपूर्ण है और ये जो है हमारे संविधान ने हमको अधिकार दे रखा है, ठीक है। इस, इस टॉपिक में बस इतनी ही बात इसमें जो इंपॉर्टेंट थी मैंने बता दिया, इसको देख लीजिएगा, ठीक है। हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर।
नेक्स्ट चैप्टर है गांव का प्रशासन। गांव के प्रशासन में किसकी किसकी भागीदारी होती है इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो भारत में छह लाख से अधिक गांव हैं, उनकी पानी, बिजली, सड़क आदि की जरूरतों को पूरा करना कोई आसान काम नहीं है। इसके अलावा जमीन के दस्तावेजों का रखरखाव करना पड़ता है और आपसी विवादों को भी निपटाने की जरूरत पड़ती है। इन सब की व्यवस्था के लिए गांव का पंचायती ढा-, प्रशासनिक ढांचा होता है। तो इस पाठ में हम प्रशासनिक ढांचे के बारे में पढ़ेंगे लेसन के, इस लेसन में, ठीक है। यहाँ पर एक कहानी दी गई है, आप इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। यहाँ लिखा है पुलिस थाना। याद रखिएगा हर पंचायत, हर जिला के हर गांव में जो है एक पुलिस थाना होता है और आपका जिला, आपका जो आपका जिला है उसमें बहुत सारे पुलिस थाने होते हैं और आपका जो गांव है वो किसी न किसी पुलिस थाने के जो है उसमें आता है। जब आप अपना एड्रेस लिखते हैं तो लिखते, ये भी लिखते हैं कि हमारा जो गांव है वो किस थाने के अंतर्गत आता है, ये भी मेंशन करना पड़ता है। तो गांव के प्रशासन के लिए चलाने में पुलिस थाने का क्षेत्र का भी बहुत महत्व है, ठीक है। तो पुलिस थाने में क्या होता है, बहुत सारे मामले दर्ज किए जाते हैं। तो लिखा है हर पुलिस थाने का एक कार्य क्षेत्र होता है जो उसके नियंत्रण से नियंत्रण में रहता है। लोग उस क्षेत्र में हुई चोरी, दुर्घटना, मारपीट, झगड़े आदि की रपट जो है उसी थाने में लिखवा सकते हैं या वहाँ या वहाँ के थानेदार की जिम्मेदारी होती है कि वह लोगों से घटना के बारे में पूछताछ करे, जांच पड़ताल करे और अपने क्षेत्र के अंदर आने वाले मामले पर कार्रवाई करे। तो हर थाने का अपना क्षेत्र होता है और हर गांव किसी न किसी थाने के अंतर्गत ही आता है। आपका जो है गांव भी किसी न किसी थाने के अंतर्गत आता है। जब आप एड्रेस लिखते हैं तो आप उस चीज को मेंशन वहां करते हैं, ठीक है। इसके बाद पुलिस थाने में होने वाला काम क्या होता है, तो पुलिस थाने में सबको पता है क्या काम होता है। वहाँ पे रिपोर्ट लिखी जाती है, ठीक है, और वहाँ पे शिकायत लिखी जाती है। उस शिकायत को निपटाने के लिए जो है वहाँ पे लोग होते हैं और काम करते हैं, ठीक है, उसी के बारे में बताया गया है। यहाँ लिखा है पुलिस थाने में जो भी हुआ उसे एक नाटक के रूप में दिखाइए, मतलब कि वो कहानी जो दी गई देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ लिखा है राजस्व विभाग का काम। गांव में राजस्व विभाग का काम क्या होता है, तो पटवारी होते हैं, लेखपाल होते हैं जो रिकॉर्ड रखते हैं जमीनों का प्रधान की मदद से। तो यहाँ लिखा हुआ है कि जो है जमीन को मापना और उसका रिकॉर्ड रखना पटवारी का मुख्य काम होता है। तो पटवारी को ही किसी किसी जिले राज्य में लेखपाल कहते हैं और किसी किसी जो है राज्य में इसे पटवारी कहते हैं, ठीक है। तो याद रखना इनका जो राजस्व विभाग की जो रैंक है उसमें सबसे पहले होता है जो है एसडीएम, एसडीएम होता है। इसके बाद तहसीलदार होता है, ठीक है। तहसीलदार के बाद नायब तहसीलदार होता है, ठीक है, नायब तहसीलदार होता है। नायब तहसीलदार के नीचे कानून गो होता है कानून गो होता है और कानून गो के नीचे पटवारी होता है, जिसे हम लेखपाल कहते हैं। तो राजस्व विभाग में सबसे बड़ा अधिकारी एसडीएम होता है और सबसे छोटा पटवारी होता है, ठीक है। तो ये है, ये जो है रैंक है, इसको आपको समझना होगा। तो पटवारी का मुख्य काम क्या होता है, अलग-अलग राज्यों में इनको अलग-अलग नाम से जाना जाता है, जिसे अभी मैंने आपको यहाँ पर बता भी दिया है, उस चीज़ को यहाँ पे लिख भी दिया गया है। लिखा है कहीं पटवारी तो कहीं लेखपाल जो है, कहीं कर्मचारी, कहीं ग्रामीण अधिकारी तो कहीं कानून को कहते हैं, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे कि पटवारी काम क्या है। तो गांव की जो है जमीनों की माप करना, उसका रिकॉर्ड रखना, और ये राजस्व विभाग के अंतर्गत आने वाला एक अधिकारी है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ आगे लिखा है, हम यहाँ जमीन का लेखा जोखा करने वाले कर्मचारी के लिए पटवारी शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं। प्रत्येक पटवारी कुछ गांव के लिए जिम्मेदार होता है, मतलब उसको कुछ गांव दिए जाते हैं, ठीक है। आगे जो है वो नक्शा बनाता है, रजिस्टर तैयार करता है, ये सब सारा काम पटवारी करता है। आमतौर पर पटवारियों के पास खेत मापने के अलग-अलग तरीके होते हैं। कई जगह पर वह एक लंबी लोहे की जन जो है जंजीर द्वारा इस्तेमाल करते हैं, तो कहीं जरी कहते हैं, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, जरी कहते हैं, जिससे भूमि की माप की जाती है, ठीक है। ऊपर दी गई कहानी में पटवारी मोहन जो है, एक कहानी दी गई है, उसको आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। किसानों की भूमि को इकट्ठा करता है और सरकार को अपने क्षेत्र में उगने वाली फसलों के बारे में रिकॉर्ड की जानकारी देता है। तो जो फसल उगती है सबकी जानकारी कौन देता है, तो सबकी जानकारी पटवारी ही देता है। किसको, तो सरकार को देता है, ठीक है। यह काम वह अपने रिकॉर्डों के आधार पर करता है, इसलिए जरूरी है कि वह उसको उनको समय समय पर दुरुस्त करता रहे। किसान कई बार फसल बदल देते हैं और कुछ जो है उगाने लगते हैं। तो मतलब यह है कि फसलों का, जमीनों का सारा रिकॉर्ड पटवारी ही करता है गांव में, उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया। तो गांव का प्रशासन के लिए जिम्मेदार होता है, वो गांव का एक प्रमुख अधिकारी माना जाता है, ठीक है। आगे यहाँ लिखा है कानून बनाया गया था, उससे पहले हम यहाँ देख लेते हैं कुछ और चीजें दी गई हैं। लिखा हुआ है कि भारत में सभी राज्य जिलों में बटे हुए हैं। जमीन से जुड़े मामलों की व्यवस्था के लिए इन जिलों को और छोटे खंडों में बांटा जाता है, जिन्हें उपखंडों के नाम से जाना जाता है, जैसे तहसील। तो तहसील जो है हर जिले में होती है, कम से कम तीन से चार पांच तहसीलें होती हैं, उसे हम तालुका भी कहते हैं। सबसे ऊपर जिला अधिकारी होता है और उसके नीचे जो है कौन होता है, तो तहसीलदार होता है, मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। उन्हें विभिन्न मामलों को निपटाना होता है। वह पटवारी के काम का निरीक्षण करते हैं और यह सुनिश्चित करते हैं कि रिकॉर्ड सही ढंग से रखे जाएं और राजस्व विभिन्न तरह के कर इकट्ठा होता रहे। वो यह भी देखते हैं कि किसानों को अपने रिकॉर्ड की नकल आसानी से मिल जाए। वह विद्यार्थियों को जरूरत पड़ने पर जाति प्रमाण पत्र आदि भी जारी करते हैं। अब आपसे पूछा जाएगा कि जाति प्रमाण पत्र कहाँ से जारी होता है, तो क्या बताएंगे, तो तहसील से जारी होता है। यहाँ पे लिखा भी है, आप लोग भी कई बार गए होंगे तहसील में बनवा करके आए भी होंगे, ठीक है। आगे लिखा है तहसीलदार के दफ्तर में जमीन से जुड़े विवाद के मामले सुने जाते हैं। तो तहसीलदार की भी अपनी कचहरी होती है, कोर्ट होता है, जहाँ पे मामले वो सुनता है, ठीक है। यहाँ एक लिखा है एक नया कानून हिंदू अधिनियम धारा 2005, ये क्या कहती है? जब हम उन किसानों के बारे में सोचते हैं जिनके पास जमीन है तो आमतौर पर वो आमतौर पर हमारे ध्यान में पुरुष होते हैं। महिलाओं की हैसियत खेतों के काम में एक मददगार भर ही मानी जाती है। उनके बारे में जमीन के मालिक के रूप में कभी नहीं सोचा जाता था, क्योंकि माना जाता था कि हमारे यहाँ एक कॉन्सेप्ट ही है कि जमीन का मालिक कौन होगा, तो पुरुष ही होता है। लेकिन कुछ सरकार ने कुछ नियम बदला है, क्या है? अभी तक कई राज्यों में हिंदू औरतों को परिवार की जमीन में हिस्सा नहीं मिलता था। पिता की मृत्यु के बाद जमीन जो है बेटों में बांट दी जाती थी। हाल ही में यह कानून बदल गया है। यह कानून के मुताबिक हिंदू परिवारों में बेटों, बेटियों और उनकी माँ को जमीन में बराबर हिस्सा मिलता है। अब जितना अधिकार बेटों का हो उतना अधिकार बेटियों का भी होगा। बेटियां भी पिता की जमीन में हिस्सा ले सकती हैं। अब एक कानून बन चुका है। यह कानून सभी राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों में भी लागू होगा, ठीक है। तो सभी जगह पे लागू है और सबको जो है देना पड़ेगा। अगर लड़की जो है मांगती है, कोर्ट जाएगी तो कोर्ट उसको दे देगा, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है इस कानून से बड़ी संख्या में औरतों को फायदा होगा। उदाहरण के लिए सुधा एक खेतिहर परिवार की सबसे बड़ी बेटी है, वह शादीशुदा है और उसके पास गांव में, मतलब एक कहानी दी गई है यहाँ पे, उसको समझना है केवल, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि अगर महिलाओं को हम जमीन का एक दो दे देते हैं तो महिलाओं के अधिकार बढ़ जाते हैं, उनका सशक्तिकरण होता है और ये कहीं न कहीं बहुत ही महत्वपूर्ण भी है, इसको हमें जानना है। बाकी इसमें कहीं कुछ नहीं दिया है जिसके बारे में यहाँ पे बताया जा सके आप लोगों को, ठीक है। तो जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, जो बहुत बेसिक चीज़ें हैं, मैंने यहाँ पे बता दिया। पटवारी किसे कहते हैं, तहसीलदार क्या होता है, एसडीएम क्या होता है, तहसील क्या होती है। तो जो बहुत बेसिक चीज़ें हैं ये मिल करके ग्राम प्रशासन को देखती हैं। तो इसी के बारे में इस पार्ट में, इस लेसन में बताया गया है, ठीक है। हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट लेसन की ओर। अगला चैप्टर है नगर प्रशासन। जैसे हमने ग्रामीण प्रशासन को देखा, वैसे ये नगर प्रशासन के बारे में यहाँ पे बताया गया है। नगर प्रशासन में क्या चीज़ें होती हैं, कैसे चीज़ें होती हैं, यहाँ पे एक कहानी दी गई है, आप इसको पढ़ लीजिएगा, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है। यहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है नगम निगम पार्षद और प्रशासनिक कर्मचारी, ये क्या होता है, ठीक है, इसके बारे में यहाँ पे हमें पढ़ना है आगे। तो एक कहानी दी गई है कि इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है, आगे यहाँ लिखा हुआ है कि जब एक वार्ड के अंदर की समस्या होती है तो वार्ड के लोग पार्षद से संपर्क करते हैं। तो वार्डों में क्या होते हैं, पार्षद होते हैं, जैसे गांव में मेंबर होते थे।
उदाहरण के लिए अगर बिजली के खतरनाक तार लटक कर नीचे आ जाए तो स्थानीय पार्षद बिजली विभाग के अधिकारियों से बात करने में मदद कर सकते हैं। तो मतलब कि छोटे छोटे कामों में शहरों में जो है पार्षद जो है काम करते हैं। जहां पार्षदों की समितियां और पार्षद विभिन्न मुद्दों पर निर्णय लेने का काम करते हैं, वहीं उन्हें लागू करने का काम आयुक्त, कमिश्नर और प्रशासनिक कर्मचारी करते हैं। तो ये निर्णय कौन लेता है? पार्षद लेते हैं, लेकिन उसको काम कौन करता है? तो अधिकारी करते हैं, जिसे हम नगर आयुक्त कहते हैं, कमिश्नर कहते हैं, और प्रशासनिक कर्मचारी ही उसका निर्णय लेते हैं। यह काफी अच्छा पद माना जाता है नगरों में। आयुक्त और प्रशासनिक कर्मचारियों की सरकार द्वारा नियुक्ति की जाती है, जबकि पार्षद निर्वाचित होते हैं। कितनी इंपॉर्टेंट बात यहाँ दी गई है कि जो आयुक्त होते हैं, नगर आयुक्त होते हैं, प्रशासनिक अधिकारियों की सरकार नियुक्ति करती है, पीसीएस के थ्रू जाते हैं, और जबकि पार्षद जो होते हैं उनका निर्वाचन किया जाता है। ठीक है, फिर यहाँ आगे लिखा हुआ है, एक कहानी के रूप में लिखा है। यहाँ लिखा है, पार्षद यह प्रयास करते हैं कि उनके वार्ड की विशिष्ट जरूरतें परिषद के सामने रखी जा सके, फिर वह ये निर्णय प्रशासनिक कर्मचारियों द्वारा क्रियान्वित किए जाते हैं। ठीक है, तो उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। आगे यहाँ लिखा हुआ है, नगर निगम को पैसे कहाँ से मिलते हैं। तो याद रखना, जब चौहत्तरवां संविधान संशोधन लागू किया गया तो 18 विषय नगर पंचायतों को दिया गया वर्तमान में। तो उस समय इनको पैसा कहाँ से मिलता है? तो लिखा है, इतने सारे काम करने के लिए बहुत सारा पैसा चाहिए। निगम यह राशि अलग-अलग तरीकों से इकट्ठा करता है। यह इस राशि का बड़ा भाग लोगों द्वारा दिए गए कर, टैक्स से आता है। तो जो टैक्स होता है स्थानीय स्तर पे, वही उनके स्रोत होते हैं। कर वह राशि है जो लोग सरकार द्वारा उपलब्ध कराई गई सुविधाओं के लिए सरकार को देते हैं। तो जो हम रोड पे चलते हैं, चीज़ों का यूज करते हैं, उसका हमें पैसा देना पड़ता है टैक्स के रूप में। जिन लोगों ने अपने घर, जिन लोगों के अपने घर होते हैं, उन्हें संपत्ति कर, हाउस टैक्स देना होता है। साथ ही पानी और अन्य सुविधाओं के लिए भी कर देना होता है। जितना बड़ा घर उतना ज़्यादा कर। निगम के पास जितना पैसा आता है उसमें संपत्ति कर से केवल 20 से 25-30% पैसा आता है। तो पूछा जाएगा एग्जाम में कि निगम कर का सबसे बड़ा कर का स्रोत क्या होता है, तो हाउस टैक्स होता है, संपत्ति कर होता है। ये आपको नोट कर लेना, ये आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, शिक्षा पर भी कर लगता है। अगर आप किसी दुकान या होटल के मालिक हैं तो उस पर भी कर देना पड़ता है। अगली बार जब आप सिनेमा देखने जाए जाइएगा तो टिकट पर ध्यान दीजिएगा, उसमें मनोरंजन के लिए कर होता है, तो मनोरंजन कर भी देना पड़ता है। ठीक है, इसी तरह अमीर लोग संपत्ति कर देते हैं, वहीं जनसंख्या का एक बड़ा हिस्सा सामान तरह के जो है कर देता है। तो कर देता है, सबको टैक्स देना पड़ता है, वही टैक्स जो है जा करके जो है नगर निगम का एक स्रोत माना जाता है। ठीक है, तो नगरों का प्रशासन कैसा है तो आप समझ गए होंगे। ठीक है, इसके बाद इसमें आगे कुछ ऐसा नहीं दिया है जिसको हम आपको बता सकें, इसमें कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है, कहानी केवल दी गई है, तो इसको हम अपना पढ़ करके टाइम वेस्ट नहीं करना है। इसको केवल एक बार केवल आप लोग मन करेगा पढ़ लीजिए, ना तो कोई दिक्कत नहीं है, जितना मैंने बता दिया उसको देख लीजिएगा। ठीक है, हम लोग आगे बढ़ते हैं दूसरे चैप्टर की ओर।
नेक्स्ट चैप्टर है ग्रामीण क्षेत्र में आजीविका। ग्रामीण क्षेत्र के लोग आजीविका क्या करते हैं, इस चैप्टर में ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको पता नहीं है। ये बच्चों के लिए था, लेकिन चूंकि इसमें कुछ चीज़ें हमने सोचा कि कुछ चीज़ें बता दें इसमें जो इंपॉर्टेंट है, इनमें कोई चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको यहाँ पे छोड़ देना है, ठीक है। यहाँ कुछ भी इंपॉर्टेंट इसमें नहीं है कि जो आप नहीं जानते हैं। गाँव में क्या एक्टिविटी होती है सब आपको पता है, ठीक है। तो इस चैप्टर में ऐसा कुछ नहीं है जो बताने लायक है, ठीक है। तो इसको छोड़ दीजिएगा आप लोग, ठीक है। और ये आपका शहरी क्षेत्र में आजीविका, तो शहरी क्षेत्र की आजीविका क्या होती है इसको भी आपको नहीं पढ़ना है। इसमें पूरा जो है शहरों में क्या क्या चीज़ें होती हैं वो सब आपको पता है यहाँ पे, ठीक है। तो आपको जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है इसमें सीरियस नहीं लेना है इसको, ठीक है। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, ठीक है। वो एक शहर के बारे में गरीबी, शहर की आजीविका, शहर में बाजार, बड़ी दुकानें, इस चीज़ों के बारे में यहाँ दिया गया, फैक्ट्री के बारे में दिया गया है। इसके बाद में यहाँ देख सकते हैं एक लेबर चौक होता है, जो दिहाड़ी मजदूर आके बैठते हैं, लेबर चौक होता है, वहाँ से लोग आते हैं, ले जाते हैं। ये सब शहरों की एक जो है आजीविका का साधन है, गाँव से लोग आते हैं, ये सब काम वहाँ पे करना पड़ता है, ठीक है। तो ये चीज़ केवल कहानी के रूप में दिया गया है। बाकी जो सात और आठ के एनसीईआरटी है उसमें बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें दी गई हैं, तो हम लोग उसमें आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो आज हम लोग जो है इस चैप्टर में यहीं तक करते हैं। जो अगला वीडियो हमारा आएगा वो क्लास सेवन एनसीईआरटी का आएगा, वो बहुत महत्वपूर्ण होगा, उसमें हम लोग जो है और चीज़ों को देखेंगे। तो जितनी भी एनसीईआरटी है क्लास छः से लेकर क्लास जो है बारह तक सारी एनसीईआरटी में हर सब्जेक्ट की करा दूंगा, जिससे आपके पास एक बेसिक मजबूत होना चाहिए, चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, जो जो इंपॉर्टेंट बताया उसको नोट कर लीजिएगा। कहीं कोई डाउट होता है कमेंट जो जो है कमेंट करके पूछ लीजिएगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा, ठीक है। Okay, thank you.